The fish tale class 5 math chapter 1 part 5 लेके एपिसोड 5 लेकर फिर से आ गया हूं। Royal school math and science में आपका स्वागत है। अभी हम लोग जो चर्चा करेंगे women's main bank fish dry the factory, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। आइए देखते हैं। वुमेन मेंस बैंक्स एक मीटिंग हुआ जिसमें मीन बैंक बनाने की बात हुआ और इसमें फैजाला जी को प्रेसिडेंट चुना गया और सब फिशरमैन वुमेन को कहा गया कि आप लोग 20 लोग रहेंगे और सब लोग 25 रुपया एवरी मंथ पैसा जमा करेंगे। तो देखो जो बैंक का निर्माण होता है ना, वो कहूं से कहूं ना फंडिंग लाना पड़ता है यार। तो यहां पर तुम्हारे पास जो है यह बात को समझने की जरूरत है। यह बात आपका क्लियर है कि नहीं है? क्लियर है। How much money does the group collect each month? प्रत्येक मंथ में कितना पैसा होगा? तो 25 गुने 20 बराबर 500। How much money will we collect in the 10 years? 10 year में तो देखो 500 गुने 12, एक साल में 6000, तो 10 साल में 10 गुने 6000 मतलब 60,000 रुपया। अब हम प्रैक्टिस टाइम करेंगे। Gracie need money to buy to net. Jhansi and her sister want to buy log log wall. So they take the loan from the there the bank, there the return will the interest. Bank से पैसा मिलेगा लेकिन इंटरेस्ट के साथ रिटर्न करना पड़ेगा। Gracie took a loan 4000 net के लिए लिया, वह पेड किया 345 रुपया पर मंथ, तो कितना बैंक को पेड किया? तो 345 इंटू 12, बारह पांच साठ, बारह चौको अड़तालीस और छ चौवन की चार, बारह तिया छत्तीस, पांच इकतालीस, इकतालीस सौ चालीस रुपया पेड किया, 4000 लिया था, यानी 1040 रुपया उसको इंटरेस्ट देना पड़ा। Jhansi and her sister took loan 21,000, log boat लेने के लिए लिया। They paid back to total 23,520, यानी 23,520 को 12 से डिवाइड किया, यहां 12, यहां 11, यानी उन्नीस सौ साठ रुपया हुआ। यही चीज को यहां पर मैं कैलकुलेशन करके दिखाया हूं। अगला है, early women did not go to the bought fish, but how Jhansi and son other the going to boats during the dry. अब कुछ कुछ लोग जाने लगे हैं, पहले लोग नहीं जाते थे, अब कुछ लोग जाने लगे हैं। अब why did not start the new fish drying the factory? अब उन्होंने सब लोग ने कहा कि सब मिलके काहे नहीं एक फैक्ट्री स्टार्ट करते हैं जिसमें हम लोग मछली को सुखाने का कार्यक्रम करेंगे। अब क्या हुआ कि the women Minkar bank also want to start the factory dry the fish. The panchayat has given the same land, others here the save 74,000। अब फैक्ट्री लगाने के लिए तुमको चाहिए जगह, जगह तो दे दिया पंचायत। फैजीला राइट्स जो बोलती है कि इसके फैक्ट्री लगाने के लिए मुझे क्या-क्या सामान चाहिए और किस कितना आइटम चाहिए और उसकी कीमत क्या है, मैं आपको लिखकर पेश करता हूं। यहां आइटम दे दिया, price of each, number of item and cost. यहां पर देखो, सबसे पहले कहा कि फ्रेश वाटर आपको उसको बोरिंग कराना पड़ेगा, तो तीन हजार गुने एक तीन हजार रुपया इसमें खर्च। उसके बाद bamboo rack the fish drying, मतलब फिश को सुखाने के लिए बांस लेना पड़ेगा, बांस का जो है मचान बनाना पड़ेगा। तो दो हजार एक में बीस मकान हुआ, बीस मचान यानी चालीस हजार रुपया इसमें खर्च होगा। सीमेंट का टैंक बनाना पड़ेगा, इसके लिए चार हजार। और ट्रे और नाइफ लेना पड़ेगा, तो तीन दूनी छह, छह हजार इसके लिए भी। बकेट लेना पड़ेगा पंद्रह सौ की बकेट। ये सबको जोड़ दो, चालीस हजार, तीन हजार, चार हजार, छह हजार, चार तीन सात छह तेरह एक चौदह, चौदह हजार पांच सौ और चालीस हजार, यानी fifty four thousand 500. When the fresh fish the diet become one by third weight, यानी एक बटे थर्ड ही रहता आता है, और छह हजार केजी किया तो यहां पर छह हजार बटे थ्री तो दो हजार। यही चीज को यहां पर कैलकुलेशन करके मैंने सिखाने का काम किया है। अब देखो फैक्ट्री तो बन गई, अब सुखाने के लिए तुम्हें यानी नमक की आवश्यकता पड़ेगा। तो यहां पर फ्रेश फिश पंद्रह रुपये पर केजी है, ड्राई वाला जो है सत्तर रुपये है। तो यहां पर छह केजी का फ्रेश केजी लेता है तो यहां पर पंद्रह से मल्टीप्लाई कर दिया, नब्बे रुपया खर्च हुआ। अब दो केजी बचा, ये सत्तर के रेट से है, एक सौ चालीस रुपया हुआ। यानी छह केजी में कितना वो अर्न किया, तो एक सौ चालीस रुपया आया और नब्बे रुपया खर्च हुआ, यानी पचास रुपया फायदा हो गया। यानी छह केजी में पचास रुपया फायदा हुआ। अब ये तुमको हमने सिखाया था, छह केजी में पचास रुपया फायदा हुआ, तो इधर छह हजार है तो इधर भी हम छह हजार हजार से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी पचास हजार रुपया उसको फायदा हुआ, पचास हजार रुपया। यह बात समझ में आ गया। अब देखो यहां तक तो तुम्हारा समझ में आने में कोई दिक्कत नहीं है, यानी फैक्ट्री लग गई, पैसा आ गया। अगली, they are well very happy with this plan. The group can be make the profit and each woman can get a salary for work the sea do. जैसे I found 6000 kg fish, अब उसको करने के लिए 15 केजी तुमको सॉल्ट की जरूरत पड़ेगा।
और सॉल्ट का कीमत दो रुपये पर केजी है, तो मंथली कॉस्ट कितना पड़ेगा एक महीना में पंद्रह केजी का, तो गुना कर देंगे तो तीन हजार रुपया का नमक यानी सॉल्ट। पैकिंग ये सब करने में किराया तीन हजार, तो टोटल हो गया छह हजार रुपया एक्सपेंस एक महीना। और फायदा कितना हो रहा था? पचास हजार। पचास हजार में छह हजार चला गया, यानी चौवा forty four thousand per month हो गया। यानी मंथली उसका जो यहां पर हमने कहा था छह हजार और यानी चौवालीस हजार आ गया। यह बात तुमको समझ में आया कि नहीं आया? यानी कोई भी आदमी बिजनेस करता है तो उसका एक ही मकसद होता है कि उसको हम कैसे प्रॉफिट में कन्वर्ट करें। तो ये अब तुम्हारे पास क्या है ना, ये कैलकुलेशन करके दिखाया। यानी अगली बात, check to see you also get the same answer. Yes, अब तुम्हारे पास कह रहा है कि find out song song by the fisherman are beautiful, find out about what of the उसका ट्विंस एंड सच। देखो भाई, मैं तो गायक हूं नहीं, लेकिन मैं प्रयास करता हूं। Try and try again, try and try again, another day is flying by under the waterfall. Cast of the world real in the venue, the star shine over you, gliding in the moon night, mirror of the clear night, free to the swim away. इस टाइप का बहुत सारे उन लोग गाते रहते हैं, और चूंकि वो गाते रहते हैं जैसे, तो देखो तो मैं तो भाई मछुआरे वाले गाना आता नहीं है, मैं तो पूजा पाठ वाले आदमी हूं। वहां पर तुम्हारे पास मैं वो चीज को पेश कर सकता हूं। जैसे तो यहां पर तुम्हारे पास एक छोटा सा एक बात तुमसे मैं प्रश्न पूछता हूं, लॉजिक लगाना। महाभारत देखा होगा, उसमें पांडव थे, पांडव पांच थे, युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव। यहां पर युधिष्ठिर की शादी नकुल के बेटी से हुआ, नहीं सॉरी, युधिष्ठिर की बेटी की शादी नकुल से हुआ।
लॉजिक लगाओ। यहां पर देखो, युधिष्ठिर माने युद्ध में स्थिर हिमालय, हिमालय की पुत्री यानी पार्वती, नकुल जिसका कोई कुल ना हो शंकर भगवान, यानी पार्वती जी की शादी शंकर भगवान से हुआ। यह बात तुम्हारे पास क्लियर होना चाहिए। तो जो मुझे आता नहीं है, एक दो गाना तो मैंने लिख दिया है, हाँ यही चीज को मैंने लिखा है। हाँ ये तुमको हम कह सकते हैं ना, समझ समझ के समझना सीखो, समझ समझ भी एक समझ है, समझ समझ के जो ना समझे मेरी समझ में ना समझ में। अब क्वेश्चन आंसर का सेशन चालू होता है। 20 fisher women have made their the one bank is the same 25 रुपया per month deposit in the bank. <clears throat> How much money does the group the collect the 2 month? देखो यार, 25 रुपया 20 के हिसाब से 2 महीना 1000 रुपया हो गया। 20 fisher women have the made their the own bank is save the 25 rupees if every month deposit in the bank. How much money does the group collect one quarter year? जैसे एक ईयर में 12 मंथ होते हैं और क्वार्टर का मतलब 4, यानी 3 मंथ में। तो देखो एक मंथ में 500 रुपया, तो 3 मंथ में 1500 rupees. 20 fisher women have the made their the own bank is save 25 every month <clears throat> deposit of the bank. How many does the group collect the one and one half year? तो देखो एक ईयर में 6000 था, तो हाफ ईयर में 3000 और वन एंड हाफ को जोड़ देना है तो 9000।
20 fishermen have the made their the own bank is save the 25 rupees per month deposit of the bank. How much they will the group collect 20 years? यानी पहले तो 20 लोग थे, 25 लोग लगाए 12 महीना तक, ऐसे ऐसे 20 साल। ये वाले हो गए 500 और ये वाले हो गए 240। तीन जीरो तो पहले से निकल गए और चौबीस पच्चीस बीसा से एक जीरो और आ गए, यानी एक लाख बीस हजार रुपया। 20 fishermen have the made their the own bank is save the 20 every month deposit the bank. Total money deposit in the bank 90,000. देखो इसको 90,000 के लिए 500 रुपया जमा करता है, तो 180 महीना तक उसको करना पड़ेगा। 20 fisher women have the made their the own bank is save 25 every month deposit in the bank. Calculate the total money they the deposit their bank the year फिर 2 मंथ डिपॉजिट कम कर पाया 10 महीना तक, यानी 20 गुने 25 गुने 10 यानी 500 गुने 10 बराबर 5000 रुपया। अगला है Mini took the loan 5000, 5000 लिया और 500 एवरी मंथ दिया, तो यानी 6000 रुपया दे दिया, तो 6000। Mini took the loan 5000 और 500 हर एक महीना दिया, यानी 6000। तो कितना ज्यादा दिया? 6000 माइनस 5000 बराबर 1000। Jhansi and sister took the loan 20,000 by God, 24,000 रुपया दिया, एवरी मंथ दे रहा है, तो 24,000 को 12 से डिवाइड किया तो 12 दूना 24, यह जीरो जीरो, यानी 2000 रुपया।
Jhansi and her sister to the loan 21,000, वहां पर 24,000 उसको टोटल पैसा दिया, तो कितना ज्यादा देना पड़ा? 3,000 रुपया। तो आपने जो फिश टेल की कहानी पर आधारित जो भी फिश से होता है वह आपने कर लिया। देखिए क्या क्या किया। पहले तो भाई मछली के बारे में पहचाने, उसको सीखे, फिर मछली को हमने बेचा, मछली बेचने के बाद पैसा जमा किया, उसमें क्या क्या जमा हुआ वो हमने देखा, कारखाना कैसे मछली का खोजा, खोजा जाए कि जब मछली ना मिले तो मछली कैसे हम लोग को किया। ये सारे चीज हम लोग करने के बाद आपका ये चैप्टर समाप्त हो गया है। Thank you for watching Advance School Math and Science.